गाइस, स्वागत है आप सभी का YR Di Rasoi में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आज के टाइम में हर घर में बीपी, शुगर, मोटापे जैसी बीमारियां बढ़ती जा रही हैं। ये सारी बीमारियां ऐसी हैं जो हमारे खाने से ही बढ़ती हैं और खाने से ही इनको कंट्रोल किया जा सकता है। ऐसे में आज हमने एक सैलेड जो कि protein और फाइबर से रिच है, हमने इसमें कोई भी प्रोसेस्ड आइटम का प्रयोग नहीं किया है। कि जो प्रोसेस्ड आइटम होते हैं उनमें शुगर और फैट की जो क्वांटिटी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसे में हमें सुबह सुबह high protein और फाइबर सैलेड डेली रूटीन में यूज़ करेंगे तो दिन भर हम एनर्जेटिक भी रहेंगे और हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम भी बढ़िया रहेगा। यही वो चीज़ है कि आजकल जो एथलीट है वो भी बहुत ज़्यादा इन्हें प्रेफर कर रहे हैं। जैसे कि विराट कोहली ने भी अपने इंटरव्यू में कहा था कि सुबह के टाइम डेली रूटीन में जो सैलेड है, protein रिच सैलेड लेनी चाहिए। तो चलिए यहाँ हम सबसे पहले कॉर्न ले रहे हैं और कॉर्न को एक फ्राई पैन में पानी लेना है थोड़ा सा, उसमें डालकर इसको बॉईल होने के लिए हम इसे रख देंगे। जब तक कि कॉर्न बॉईल हो रहा है, दूसरी तरफ हम अपनी वेजीज कट करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिए है गोभी और इस गोभी की एक लीफी मैंने उतार ली है। ध्यान रखना है जो लीफी है उसको अच्छे से आ, मतलब कवर को अच्छे से देख लें, कोई कीड़े वगैरह ना हो, और साफ़ कर लें उसको। बस इसको इस तरीके से चॉप करना है। इसी तरीके से मैंने टमाटर लिया है, तो टमाटर को भी मैं इसके बीज का प्रयोग नहीं करूँगी क्योंकि जिन जिनको स्टोन होती है तो उनको काफ़ी प्रॉब्लम करते हैं टमाटर के बीज, इसलिए टमाटर का टमाटर के बीज का प्रयोग नहीं करेंगे। टमाटर भी हो गए हैं चॉप। अब आइए अब करते हैं हम खीरे को चॉप। खीरा मैं आधा ले रही हूँ। खीरा कभी भी छिला हुआ नहीं लेना चाहिए। हम लोग वेस्ट कर देते हैं, खीरे के छिलके को उतार कर वेस्ट कर देते हैं। हमें छिलके सहित खीरा लेना चाहिए। इसको भी मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। एक मीडियम साइज़ का मैंने प्याज लिया है, प्याज को भी बारीक बारीक चॉप कर लिया है। प्याज भी हमारा अब चॉप हो गया है। अब इसके बाद हमने थोड़ा सा पनीर लिया है, पनीर के भी छोटे छोटे बाइट्स कट कर लेने हैं। अब देखते हैं हमारे कॉर्न, देखो कॉर्न हमारे उबलकर अच्छे से तैयार हो गए हैं। चलिए तो सब चीज़ सब्जियों को मिक्स करते हैं। सबसे पहले खीरा, खीरा के बाद इसमें टमाटर, टमाटर के बाद हमने इसमें प्याज को ऐड किया और जो हमने गोभी कट की थी उसको भी ऐड कर दिया, कॉर्न भी डाल दिया। इसके बाद हम इसमें पनीर डाल देंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा काला नमक डालकर इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। सैलड तो बन गया है और आप इसे अपने डेली रूटीन में ऐड करोगे ना तो आप फिट एंड फाइन रहेंगे और आपको एनर्जी भी बनी रहेगी। डेली रूटीन में मॉर्निंग के समय अगर आपने ये सैलड यूज़ किया ना तो आप बिल्कुल फिट रहने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करें। Bye bye, take care.